राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा प्रस्तुत है। बाल कार्यक्रमों की श्रृंखला रंगोली। रंगोली में आज सुनते हैं कार्यक्रम Jai Jai Bharat Desh.
दादाजी दादाजी।
अरे आओ आओ नेहा बेटी, यहीं आ जाओ बागीचे में।
अच्छा दादाजी।
हाँ अब बताओ क्या बात है? आज बड़ी खुश नज़र आ रही हो।
हाँ दादाजी, मैंने गणतंत्र दिवस के अवसर पर एक कविता लिखी है।
अरे वाह, हमारी बेटी ने कविता लिखी है।
हम्म
हमें भी तो सुनाओ बेटी।
वही तो सुनाने आई हूँ।
अच्छा तो सुनाओ सुनाओ जल्दी।
अच्छा सुनाती हूँ।
हम्म।
आज़ाद जिनके बलिदानों से हुआ देश का चमन, आज़ाद जिनके बलिदानों से हुआ देश का चमन, उन शहीदों को सदा करते रहेंगे हम नमन, करते रहेंगे हम नमन, करते रहेंगे हम नमन।
करते रहेंगे हम नमन, करते रहेंगे हम नमन। वाह भाई वाह, बहुत सुंदर कविता लिखी है। देखो बेटी नेहा, पंद्रह अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ और और फिर उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का अपना संविधान लागू हुआ।
हम्म? और? मुझे पता है दादाजी, हमारा संविधान बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में बना था।
<laughs> बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक मेरी बिटिया।
नमस्ते हरि बाबू।
नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते डाकिया चाचा।
जीती रहो नेहा बेटी जीती रहो।
कोई चिट्ठी है हमारी?
अरे वही तो देने आया हूँ।
हम्म।
ये लिफाफा है ये लीजिए।
अरे ये ये तो ये तो मेरे कार्यालय से आया है।
क्या संसद भवन से?
हाँ।
हमें पता है हरि बाबू संसद भवन हमारे देश की राजधानी दिल्ली में है।
बिल्कुल ठीक कहते हो भैया।
लेकिन दादाजी, अब तो आप संसद भवन में काम नहीं करते।
हम्म। हाँ वो <laughs> अरे भाई सेवानिवृत्त जो हो गया हूँ।
लेकिन क्यों? फिर ये लिफाफा?
भाई ये निमंत्रण पत्र आया है।
ओहो।
दादाजी, मैं भी चलूँगी आपके साथ।
<laughs> हाँ भाई तुम भी चलना।
हाँ हाँ बिटिया रानी ज़रूर जाना। अब हम भी चलें बहुत चिट्ठियाँ बांटनी है।
<laughs> नमस्ते डाकिया चाचा।
नमस्ते नेहा बेटी।
दादाजी,
बोलो बेटा।
आप संसद भवन में जाएँगे?
हम्म, समय हुआ तो ज़रूर जाएँगे। आ, क्यों?
अ, वो वो मैंने पढ़ा है कि संसद भवन के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा।
हम्म हम्म।
मैं आपके साथ चलूँगी तो वो भी देख लूँगी।
<laughs> अच्छा अच्छा ये बात है। और वहाँ जाकर क्या करोगी?
अ, मैं गिनूँगी।
क्या गिनोगी?
मैं जानती हूँ लोकसभा में चुनकर आए प्रतिनिधियों की संख्या 545 होती है।
हम्म।
बस उन्हें गिनूँगी।
<laughs> अच्छा अच्छा। संसद सदस्यों की संख्या गिनोगी।
दादाजी, इसमें हंसने की क्या बात है?
हम्म?
मुझे पता है संसद सदस्यों को सांसद भी कहते हैं।
अरे वाह मेरी बिटिया तो बहुत कुछ जानती है हूँ।
हम्म।
<laughs> अच्छा तो बताओ राज्यसभा में कितने सांसद होते हैं?
राज्यसभा में बारह?
हाँ। अरे नहीं बेटा बारह सदस्य तो राष्ट्रपति मनोनीत करता है। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या 250 तक हो सकती है।
अच्छा।
हाँ एक बात और।
वो क्या?
राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव देश के विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा किया जाता है।
अच्छा, अब समझी।
हम्म
राज्यों की विधानसभाओं के सदस्य राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं।
बिल्कुल ठीक।
दादाजी, इतने सारे सदस्य संसद में क्या काम करते हैं?
हम्म बेटी नेहा, संसद का प्रमुख काम देश के लिए कानून बनाना है।
अच्छा।
इसके लिए विधेयक प्रस्तुत करना, कानून में संशोधन करना बजट पारित करना, ऐसे सभी काम संसद के दोनों सदनों में किए जाते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा, दादाजी, मुझे पता है राष्ट्रपति के पास पहुँचने के बाद ही कोई विधेयक कानून बनता है, है ना?
हम्म? शाबाश बेटी, शाबाश। राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ही कोई विधेयक कानून बनता है।
हमारे नेता दीन दयाल की हमारे नेता दीन दयाल की।
दादाजी, ये क्या हो रहा है?
हम्म? अरे अगले महीने चुनाव है ना उसी के लिए लोग नारे लगा रहे हैं।
अच्छा।
दीनदयाल को वोट दो। वोट दो भाई वोट दो। दीनदयाल को वोट दो।
दादाजी इस बार मैं भी चुनाव में वोट दूँगी।
हम्म? मेरी नेहा बेटी वोट देगी।
दादाजी।
बेटी मतदान के लिए कम से कम 18 साल की आयु का होना ज़रूरी है।
अच्छा। और दादाजी चुनाव लड़ने के लिए?
हम्म? हम्म चुनाव लड़ने के लिए कम से कम 25 साल की आयु का होना ज़रूरी है।
अच्छा अब समझी मैं दादाजी कि बड़े लोग ही चुनाव क्यों लड़ते हैं।
हम्म। <laughs> ठीक कह रही हो बेटी। अब देखो जैसे ये दीनदयाल जी लड़ रहे हैं चुनाव।
हाँ अब ये जीतकर सरकार बनाएँगे।
<laughs> नहीं बेटी संसद में जिस दल का बहुमत होता है ना वही सरकार बनाता है।
हम्म। अच्छा।
इसे सत्ता दल कहते हैं।
और दादाजी बाकी दल?
दूसरा बड़ा दल विपक्षी दल कहलाता है जिसके नेता को मंत्री पद का दर्जा मिलता है। समझ गई ना बेटी?
हाँ दादाजी।
इसके अलावा जो और दल होते हैं वे सब भी विपक्ष में ही आते हैं।
अच्छा। अरे हाँ दादाजी मुझे ये भी पता है कि सत्ता दल पाँच साल के लिए सरकार बनाता है है ना?
हम्म? हम्म। हाँ बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक। संसद का एक कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है।
हम्म।
और हाँ किन्हीं कारणों से संसद बीच में भी भंग की जा सकती है।
अच्छा।
हाँ
अ, अगर ऐसा हो जाए तो?
तो मध्यावधि चुनाव होते हैं, यानी पाँच साल की अवधि के बीच में ही दोबारा चुनाव होना।
अच्छा अब समझ में आया।
<laughs> हाँ बेटी, बोल।
दादाजी मैंने इस विषय पर भी एक कविता लिखी है।
अच्छा अच्छा तो सुना ना जल्दी से।
<laughs> ठीक है सुनाती हूँ। सारे देश से नेता चुनकर राजधानी दिल्ली में आते, संसद भवन में जाकर वो तो शासन का सब कार्य चलाते। 26 जनवरी 1950 में बना हमारा संविधान। संविधान का करेंगे पालन, Jai Jai Bharat Desh महान। Jai Jai Bharat Desh महान, Jai Jai Bharat Desh महान, Jai Jai Bharat Desh महान।
बच्चों, अब एक अनुरोध। अपने अध्यापक की सहायता से मालूम करो कि इन शब्दों का अर्थ क्या होता है। जैसे बजट पारित करना, मनोनीत करना, विधेयक प्रस्तुत करना। साथ ही ये भी मालूम करो कि राज्यसभा का एक कार्यकाल कितने वर्ष का होता है तथा राज्यसभा के सदस्य का चुनाव लड़ने के लिए कम से कम कितने वर्ष की आयु का होना ज़रूरी है।
Jai Jai Bharat Desh. अभी आप सुन रहे थे रंगोली के अंतर्गत ये कार्यक्रम। परियोजना समन्वय प्रभुदयाल खट्टर, विषय संयोजन डॉक्टर सुरेश पांडे, विषय मार्गदर्शन डॉक्टर सत्यप्रकाश बानियाल, विषय परामर्श डॉक्टर अनूप राजपूत और डॉक्टर अमरेंद्र बेहरा, आलेख सदन लाल मेहता, कलाकार जैमिनी कुमार, राजेश आहूजा और नेहा, ध्वन्यांकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, निर्माण सहयोग दाऊदयाल चतुर्वेदी और रिजवाना अशरफ तथा निर्माण एवं प्रस्तुति वंदना अरिमर्दन।